आज हम बात करने वाले आयुर्वेद की ऐसी क्लासिक औषधि के बारे में जिसको तैयार किया जाता है इस मामूली से दिखने वाले पत्थर से। और ये मामूली सा पत्थर है फिटकरी। फिटकरी को जला के उसके अंदर से एक भस्म तैयार की जाती है और ये भस्म कई सारी बीमारी को जड़ से खत्म करने का काम रखती है। और उस मैजिकल औषधि का नाम है स्फटिक भस्म। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि स्फटिक भस्म किस तरह से तैयार की जाती है, स्फटिक भस्म को यूज करने से आपको कौन से कौन से फायदे होते हैं और स्फटिक भस्म को आपको किस तरह से प्रयोग करना चाहिए। स्फटिक भस्म को तैयार करने के लिए आपको जरूरत पड़ेगी फिटकरी की। आप कोई भी साइज की फिटकरी ले सकते हो, आप रेड कलर की या फिर सफेद कलर की जो फिटकरी आती है उसमें से कोई भी फिटकरी का प्रयोग कर सकते हो। सबसे पहले आपको फिटकरी को अच्छी तरह से कूट के पीस के उसको क्रश कर लेना है। अगर आप इस तरह से पूरे पत्थर का यूज करोगे तो आपको उसकी भस्म तैयार करने में टाइम जाएगा और थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी। तो बेटर कि इस पत्थर को हम इमाम दस्ते में डाल के सबसे पहले उसको दरदरा पीस लेंगे। तो आपको एक लेना है इमाम दस्ता, उसमें डालेंगे फिटकरी, हम उसको अच्छी तरह से कूट के उसका पाउडर बना लेंगे। उसके बाद आपको एक लेना है बर्तन, पॉसिबल हो तो यहाँ पे स्टील या फिर लोहे के बर्तन का प्रयोग करें। बर्तन को आपको धीमी आंच में गर्म करना है और उसके अंदर आपको डालना है फिटकरी का पाउडर। जैसे जैसे बर्तन गर्म होगा, जो भी आपने फिटकरी ऐड किया था वो धीरे धीरे मेल्ट होना शुरू होगा और उसके अंदर से बुलबुले निकलना शुरू हो जाएंगे। आप देख सकते हो कि जो हमने फिटकरी डाली थी वो पूरी तरह से मेल्ट हो चुकी है और उसके ऊपर एक ग्रीन कलर की आपको लेयर दिख रही होगी। ये जो ग्रीन कलर के बुलबुले हैं वो इसकी इम्प्योरिटीज है। आप जब भी फिटकरी को लाओगे, अगर उसके अंदर से कोई भी तरह के ऐसे कलर वाले बुलबुले नहीं निकल रहे तो घबराए मत, या फिर कोई और कलर के बुलबुले निकलते तो घबराए मत, क्योंकि ये होती वो फिटकरी की इम्प्योरिटीज है। और जब आप इसकी भस्मा तैयार करते हो तो फिटकरी के अंदर जो भी गंदगी थी, जो भी इम्प्योरिटीज थी, वो पूरी बाहर निकल जाती है। मीन्स इस तरह से फिटकरी की शुद्धि होती है और इसकी वजह से ये जो भस्म थी वो और ज़्यादा इफेक्टिव और और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग तैयार होती है। जो भी फिटकरी के ऊपर इम्प्योरिटीज होगी, आप स्पून की सहायता से या फिर चम्मच के सहायता से इसको अलग कर ले। अगर पूरी इम्प्योरिटीज बाहर नहीं निकल पाती तो भी चलेगा, पर ट्राई करें कि जो भी मैक्सिमम इसके ऊपर गंदगी थी उसका पूरी तरह से साफ कर ले। आपको इसको तब तक पकाते रहना है कि जो इसके अंदर से बुलबुले निकल रहे थे वो पूरी तरह से बंद हो जाए, जो पूरी तरह से मेल्ट होकर लिक्विड हो चुका था वो फिर से हार्ड हो जाए।
जब फिटकरी पूरी तरह से हार्ड हो जाएगी तो हम गैस को बंद कर देंगे और बर्तन को नीचे उतार के पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे और इस फिटकरी को हम अगेन निकाल के इसको इमाम दस्ते में पीस के पाउडर बना लेंगे और पाउडर बनाने के बाद इसको हम अच्छी तरह से छान लेंगे, जिसकी वजह से एक बारीक औषधि तैयार मिल जाएगी। और इस औषधि को आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर लें और ये औषधि आप प्रयोग करने के लिए तैयार है। अगर हम बात करें इसके फायदे की, तो कफ की बहुत ही अच्छी औषधि है। ऐसे बच्चे जिनको बार बार कुरकुर खांसी हो जाती है, मीन्स एक खांसी बहुत ही ज्यादा गंभीर होती है, कभी-कभी खांसते टाइम बच्चों को वॉमिटिंग हो जाती है, तो इस कंडीशन के अंदर भी, इसके अलावा बलगम वाली खांसी, सूखी खांसी, छाती के अंदर कफ का जमा हो जाना, गले के अंदर कफ का जमा हो जाना, बार बार सर्दी जुकाम होना, अगर आपको दमा है, अस्थमा है, ब्रोंकाइटिस है, या फिर ऐसे लोग जो बहुत ही ज्यादा स्मोक करते हैं, जिनको लंग्स से जुड़ी कोई भी तरह की प्रॉब्लम है, लंग्स के अंदर कोई भी तरह का इन्फेक्शन हुआ है या फिर आपके लंग्स कमजोर हो चुके हैं, तो इन सभी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन है स्फटिक भस्म। अगर आप स्फटिक भस्म को शहद के साथ इंटेक करते हो तो कफ दोष को नाश करने का काम करती है। कफ से जुड़ी जितने भी तरह की प्रॉब्लम्स होती है उसे खत्म करने का काम करती है। इसके अलावा आपके शरीर में से जो ब्लड निकलता है उसके रोकने का काम करती है। मीन्स महिलाओं के अंदर पीरियड्स के दौरान एक्सेस ब्लीडिंग होना, नक्सीर का फूटना, मीन्स नाक के अंदर से ब्लड आना, अगर आपको पायल से, खूनी बवासीर और खूनी बवासीर की वजह से आपको ब्लड आना, अगर आपको भगंदर है उसकी वजह से आपको ब्लड आना, कोई फोड़ा फुंसी है उसके अंदर इन्फेक्शन हो चुका है और उसके अंदर से ब्लड आना, एंड इसके अलावा खून की उल्टी होना। तो इस तरह से अगर आपकी बॉडी में से कहीं भी ब्लड का स्राव निकल रहा है तो उस स्राव को ये रोकने का काम करता है। इसके अलावा अगर आपको पेट में अल्सर है, मुंह में अल्सर है, तो उसके अंदर भी स्फटिक भस्म बहुत ही अच्छे से काम करती है। पेशाब करते टाइम जलन होना, पेशाब करते टाइम दर्द होना, या फिर आपकी यूरिनरी जो ट्रैक है उसके अंदर इन्फेक्शन हुआ है, तो उस कंडीशन के अंदर भी आप इस भस्म का प्रयोग कर सकते हो। अगर आपको बार बार जॉन्डिस हो जाता है, मीन्स अगर आपको बार बार पीलिया हो जाता है या फिर आपको लीवर से संबंधित कोई और तरह की प्रॉब्लम है, उसके अंदर भी फिटकरी की भस्म, स्फटिक भस्म बहुत ही अच्छे से काम करती है। ऐसे लोग जिनको कोई भी तरह का घाव हुआ है, जो घाव भरने का नाम नहीं ले रहा, तो उस घाव के ऊपर इस भस्म को लगाने से भी जो आपका घाव था वो बहुत ही जल्दी हील होना शुरू हो जाता है। इसके अंदर पाए जाने वाली antibacterial, antifungal and antiseptic properties आपके घाव को भरने की ताकत रखता है। अगर आपको कोई भी तरह का स्किन डिजीज है, सोराइसिस है, एक्जिमा है, रिंगवॉर्म में छोटी मोटी फोड़ी फुंसियां होती हैं और फिर फेस के ऊपर बार बार पिंपल्स होते हैं, तो इस भस्म को स्किन के ऊपर पानी के साथ अप्लाई करने से आपको बहुत ही अच्छा फायदा होता है। इवन रक्त शोधन होने की वजह से, जैसे ब्लड को प्यूरिफाई करने की वजह से, इसको इंटेक करने की वजह से भी ये स्किन डिजीज को खत्म करने का काम करती है। इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन या फिर आपको बार बार दस्त लगती है तो इस कंडीशन के अंदर भी आप इस भस्म का प्रयोग कर सकते हो। अगर आपको डायबिटीज की प्रॉब्लम है तो ब्लड शुगर को कंट्रोल करने के लिए भी भस्म बहुत ही अच्छे से काम करती है। इसके अलावा हर्पीस, पेट के अंदर दर्द होना और साथ ही आंखों से जुड़ी अगर आपको कोई भी तरह की प्रॉब्लम है तो उस प्रॉब्लम्स को खत्म करने के लिए आप इस भस्म का प्रयोग कर सकते हो। अब बात करते हैं डोजेस की कि आपको इस भस्म को किस तरह से इंटेक करना है। आप इस भस्म को शहद के साथ, घी के साथ, गुनगुने पानी के साथ इंटेक कर सकते हो। अगर हम बात करें इसकी सेवन विधि की तो इसको आपको इंटेक करना होता है खाना खाने के आधे घंटे के बाद। आप इस भस्म को दिन में एक बार या फिर दो बार इंटेक कर सकते हो। एक बार लेने की जो मात्रा होती है वो 125 mg से 250 mg तक होती है। मीन्स एक रत्ती से लेके दो रत्ती तक इसी मात्रा होती है। और आप इसको दिन भर में 125 mg से लेके आधा ग्राम मीन्स 500 mg तक इंटेक कर सकते हो। एक बात का ध्यान रखें, आपकी बॉडी की जो प्रकृति है मीन्स वात पित्त कफ, जो आपकी बॉडी की प्रकृति है, जो आपको डिजीज है उसके अकॉर्डिंगली इसका जो अनुपान है, इसकी जो मात्रा है वो ज्यादा या फिर कम हो सकती है। तो इस औषधि का प्रयोग करने से पहले अपने डॉक्टर को, अपने वैद्य को कंसल्ट जरूर करें, उसके बाद ही इस औषधि का प्रयोग करें। ये बहुत ही मामूली सी औषधि है और बहुत ही सस्ती औषधि है। तो इस औषधि को अपने घर पे तैयार करके रखें और जब भी किसी बच्चे को खांसी वगैरह होता है, बलगम होता है, तो इस औषधि का प्रयोग जरूर करें। अगर आपको मेरी माहिती यूजफुल लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।